Hello friends, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और इस video में हम bike का speedometer चालू करने वाले हैं। जैसे कि bike का जो speedometer कांटा है ये नहीं चल रहा है, तो क्यों नहीं चल रहा है ये आपको मैं बता देता हूँ। नीचे चलते हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप, ये जो Cable है speedometer से जुड़ा हुआ होता है, ये पूरी तरह से टूट गया है। तो हमने ये नया Cable लिया है। देखिए इसका सामने वाला पार्ट इस तरह से दिखाई देता है, इसका पूरा सामने का हिस्सा टूटकर अलग हो गया है। तो हम इसे change करेंगे, ये बहुत ही ज़्यादा आसान है, देख सकते हैं आप। तो ये Passion Pro bike है, इस पे जो Cable है वो ऊपर ही से लग जाता है। तो चलिए इसे किस तरह से change कर सकते हैं मैं आपको बता देता हूँ। आप bike में देखेंगे लाइट के पीछे तरफ का जो हिस्सा होता है वहाँ पर शायद आपको अच्छे से दिखाई दे रहा होगा, बोल्ट टाइप का कसा हुआ है जिससे मैं उंगली से घुमा रहा हूँ। देख सकते हैं इसे इस तरह से घुमा लेना है। अगर उंगली से ना घूमे तो आप पिंचेस का यूज़ भी कर सकते हैं। तो ये बहुत आसानी से निकल जाता है। नीचे वाला पार्ट भी इसी तरह से निकाल लें। तो चलिए मैं नया वाला दिखाता हूँ आपको किस तरह से दिखाई देता है। ये नया वाला Cable हमने लिया है, ये सत्तर अस्सी रुपये में ऑटो पार्ट्स की दुकान में आसानी से मिल जाता है। तो इसे किस तरह से लगाना है ये भी बहुत आसान है। इसका जो आगे वाला हिस्सा है ऊपर वाला, देख सकते हैं इस पर एक बोल्ट सा कसा हुआ होता है। तो सिंपल उस पर एक वायर होता है, उसे अंदर की ओर डाल देना है और उंगली से इसे जैसा कि तैसा कस देना है। ध्यान रहे जैसा आपने खोला था, थोड़ा खोलते समय जो है ध्यान रखें कि किस तरह हम खोल रहे हैं, उसी तरह से वापस इसे फंसा देना है और टाइट कर देना है। तो चलिए जल्दी से हम इसे टाइट करते हैं और आगे देखते हैं कि क्या करना है। ऊपर का काम तो हो गया है, अब नीचे की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि नीचे क्या करना है। तो आप देखेंगे Cable में नीचे की तरफ एक वायर निकला हुआ दिखाई देगा आपको। तो इस वायर को क्या करना है, बहुत आसानी से ब्रेक वायर के ऊपर जो होल दिखाई दे रहा है इस पर लगा देना है। इस पर एक गत्ता लगा होता है जिस पे आसानी से फंस जाता है। तो इस पे भी सिंपल क्या करना है, वायर को अंदर डालना है, एक होल बना रहता है उस पर आसानी से उसे डाल दें और हाथ से ऐसा ढकेलना है, पीछे की तरफ से पुश करना है और आगे ढकेलना है, तो यह गत्ते में फंस जाएगा। अगर नहीं फंस रहा हो तो आप टेस्टर या पेचकस की, की मदद ले सकते हैं। देखिए सिंपल मैंने इसे फंसा दिया है और अच्छे तरह से इसे यानी फिट कर देना है, वरना ये निकल सकता है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ bike का टायर घुमाकर किस तरह से ये काम करता है। मैंने स्विच ऑन किया और हाथ से घुमा रहा हूँ और कांटा देख सकते हैं आप, ये उठने लगा है कांटा। जब आप bike चलाएंगे तो ये सही से बताने लगेगा। तो फ्रेंड्स ये था हमारा छोटा सा video. Video पसंद आया हो तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.